जय हिंद बच्चों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में बेहतर ढंग से लगे होंगे। कहते हैं कि रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, तू थककर मत बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। मेरे बच्चों, मेरे भविष्य के फौजियों और इस देश के होनहार छात्रों और छात्राओं, आप सभी का आपके अपने YouTube channel the leader defence factory पर स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। मेरे बच्चों, Army क्लर्क को लेकर बहुत सारे बच्चों में बहुत सारी भ्रांतियाँ थीं, उन सारी भ्रांतियों को आज मैं यहाँ पर जड़ से खत्म करने वाला हूँ। तो जितने भी बच्चे Army क्लर्क या ऑफिस असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए यह इवेंट रामबाण साबित होने वाला है। तो मेरे बच्चों, आप सभी एक बार सेशन को बढ़िया से शेयर करेंगे, जबरदस्त तरीके से जुड़ेंगे और आज का जो इवेंट है वो आपका बहुत बेहतरीन होने वाला है। तो चलिए भाई देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर मैं Army क्लर्क की बात करूँ, Army क्लर्क या ऑफिस असिस्टेंट, तो इसमें आपको Selection Process के बारे में जानने की जरूरत है। अगर इसके Selection Process की बात करें तो Army क्लर्क एकमात्र Agniveer Army में ऐसा सेगमेंट है जो मेरे बच्चे जिसमें चेंज आया है। ठीक है, क्लियर? तो मेरे बच्चे अब देखिए यहाँ पर बात होती है, अगर हम यहाँ पर देखें कि सर Selection Process में क्या चेंज हुआ है, सबसे पहले सबसे पहले आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा और प्लस इसी के साथ में आपकी टाइपिंग टेस्ट भी होगा। मतलब सीधी सी बात है, अब आपको यहाँ पर फर्स्ट फेज में दो चीजों से गुजरना पड़ेगा, एक तो ऑनलाइन एग्जाम और दूसरा टाइपिंग टेस्ट। इसके बाद अगर हम दूसरा देखें तो दूसरा हमारा है फिजिकल टेस्ट, कि फिजिकल टेस्ट होगा, और तीसरा आपका है मेडिकल टेस्ट, और लास्ट में आपका मेरे बच्चे होगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन।
सॉरी, लास्ट में आपका मेरिट लिस्ट आएगी और आपका मेरे बच्चे इस तरह से Selection Process है। मतलब आप सीधे कह सकते हैं कि अगर यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो Agniveer Army Clerk में एक बहुत बड़ा बदलाव यह हुआ कि इस बार टाइपिंग टेस्ट भी इसमें दे दिया गया। कई बच्चे टाइपिंग टेस्ट को लेकर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में हैं कि सर कैसे होगा टाइपिंग टेस्ट, किस तरह से तैयारी करें। और देखो मैं आपको टाइपिंग टेस्ट के बारे में भी पूरा बताऊँगा। यहां पर जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए आप प्रैक्टिस कैसे करो, बहुत सिंपल सा प्रोसेस है कि आप कहीं पर भी, आपके पास 50 दिन है, पर्याप्त समय है, बहुत इजी होगा टाइपिंग टेस्ट, कुछ भी ऐसा टफ नहीं है कि आपको प्रॉब्लम हो। तो यहां पर एक बात आपको और समझनी है कि आपको सबसे ज्यादा यहां पर दो चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है, एक तो रिटन एग्जाम और टाइपिंग टेस्ट, क्योंकि जब तक आपका ये वाला पोर्शन, फर्स्ट वाला पोर्शन क्वालिफाई नहीं होगा तब तक आप मेरे बच्चे सेकंड और थर्ड पर नहीं जा सकते। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप रिटन एग्जाम की तैयारी करिए, क्योंकि सिलेबस की अगर बात करें तो सिलेबस में सबसे पहले आपका आता है इंग्लिश, और इंग्लिश के टोटल 25 क्वेश्चन होते हैं 100 मार्क्स के। इसी तरह से आप अगर देखें तो मैथ्स जो होता है 10 प्रश्न होते हैं 40 मार्क्स के। इसी तरह से जीके अगर देखें तो 5 प्रश्न होते हैं ये आपके 20 मार्क्स के। इसी तरह आप अगर देखें तो जी, जीएस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो 5 प्रश्न होते हैं 20 मार्क्स के, और लास्ट आपका आ जाता है कंप्यूटर। कंप्यूटर में भी आपके 5 प्रश्न होते हैं जो कि 20 मार्क्स। मतलब टोटल अगर आप देखें तो 200 नंबर का पेपर होता है और 50 प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे ज्यादा इसमें जो रेशियो है मेरे बच्चे वो आपका है यहां पर इंग्लिश का। देखो ये वीडियो अगर तुमने देखी तो आप समझिए मैं आपको पूरा डिटेल में बता रहा हूं, ठीक है। दूसरा, सबसे ज्यादा इंडिया में सबसे ज्यादा Selection Army Clerk में हमने दिए हैं, ये ताल ठोक के कहते हैं। तो याद रखना, अगर सच में तुम्हारा सरकारी बाबू बनने का की इच्छा है और तुम इसका दम रखते हो तो बहुत जबरदस्त तरीके से शेयर करो। देखो दूसरी बात, Army Clerk में सिलेक्शन लेना बहुत इजी है। क्यों मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि यहां पर इंग्लिश अकेले 50% आ रही है और 50% में Satyadev Sir है और 50% में सभी हैं, मतलब ये कंपनी वाला हिसाब हो गया। तो आप इस चीज को यह समझिए कि यहां पर अगर आप देखें तो बहुत ही जबरदस्त तरीके से आपने अगर इंग्लिश में 25 में 25 कर लिए, धुआं धुआं कर दिया, तो आप ये समझिए कि आपका मेरे बच्चे 40 प्लस स्कोर कोई नहीं रोक सकता। अभी से लग जाओ, आप रिटन एग्जाम पर फोकस करो। अब इस रिटन एग्जाम की तैयारी कैसे करें, कई बच्चों के मन में यह प्रश्न है, तो मैं आपको बता दूं, रिटन एग्जाम की तैयारी के लिए आप सभी के बीच में द लीडर Defence Factory बहुत ही जबरदस्त प्लान लेकर आई है। यहां पर मेरे बच्चे आप लोगों के लिए सुबह सात बजे वोकेब इंग्लिश की क्लास, मतलब इंग्लिश में अलग-अलग क्लास, वोकेब अलग और छह बजे इंग्लिश की क्लास अलग। मैथ आप देखो गौरव सर ग्यारह बजे लेकर आ रहे हैं, same to same GS Shalini ma'am, GS plus computer, मतलब पूरा जबरदस्त हम वही पढ़ाएंगे जो पेपर में आएगा, याद रखना। तो और देखो वो नहीं है कि एक ही टीचर सारे सब्जेक्ट पढ़ा रहा है, फिर बाद में आप ये कहोगे कि सर हमें कुछ आया ही नहीं। तो सिंपल सी बात है, आप जबरदस्त टीम के साथ जुड़े और जुड़ने के लिए आप लोगों को मेरे बच्चे इसी चैनल पर आपको डेली क्लास लेना है। अब एक बात यहां से आ जाती है कि सर और इसके अलावा क्या है, तो मैं आपको बता दूं, आप लोगों के लिए आज रात आठ बजे से ऑल इंडिया मॉक टेस्ट शुरू होने वाला है। जो भी बच्चे आर्मी क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए रात आठ बजे से लगातार आर्मी क्लर्क का कंप्लीट पचास प्रश्नों का मॉक टेस्ट शुरू होने वाला है, तो आप सभी इस मॉक टेस्ट में जरूर जुड़े। तो मेरे बच्चों सिलेबस आपको बता दिया, एग्जाम पैटर्न बता दिया, बिना रिटन एग्जाम के कुछ नहीं होना है। अब देरी सिर्फ इतनी है कि आप अपनी तैयारी में जुट जाएं। अभी जाइए, इस इवेंट को लाइक और शेयर करिए, सुबह से शाम तक क्लास लीजिए, रात में मॉक टेस्ट लगाइए, जबरदस्त धुआं धुआं करके अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाने का काम करिए। तो क्या आप सभी तैयार हैं? देखो आर्मी जीडी वाले जो भी बच्चे हैं उन सभी के लिए भी आप लोगों को मैथ लेना है, जीके लेना है, जीएस लेना है और आपको रीजनिंग भी इसमें कराई जा रही है। गौरव सर आपके बहुत जबरदस्त तरीके से स्पेशली जीडी वाले बच्चों के लिए और टेक वाले बच्चों के लिए डेली ग्यारह, डेली एक बजे रीजनिंग की क्लास लेकर आते हैं जो एक मिनट में शुरू होने वाली है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे कि मेरे ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें और सभी तक जरूर पहुंचाएं। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।